नमस्कार दोस्तों, उड़ान IAS अकादमी के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि हाल फिलहाल में छत्तीसगढ़ शासन की ओर से बहुत सारे भर्ती परीक्षा आयोजित की जानी है, जिसमें आपने नाम सुना होगा हॉस्टल वार्डन की परीक्षा, इसके अलावा शिक्षक भर्ती परीक्षा, इसके अलावा आरआई पटवारी जैसी परीक्षाएं भी आगामी समय में होने को है। इन सभी परीक्षाओं के यदि सिलेबस को आप देखेंगे तो आपको कुछ चीजें तो ऐसी मिलेंगी जो एकदम कॉमन है। इसके अलावा कुछ चीजें आपको ऐसी देखने को मिलेंगी जिसमें स्पेशली किसी विशेष सब्जेक्ट की मांग की गई है या किसी विशेष सब्जेक्ट का वेटेज अच्छा खासा होता है। इन्हीं सब बातों को ध्यान में रख के उड़ान IAS अकादमी के द्वारा हाल में बहुत सारी बैचेस जो है वो आपके लिए लाई जा रही हैं। जिसमें पहली बैच का मैं डिस्क्रिप्शन आपको दे दूं कि उड़ान IAS अकादमी के द्वारा रायपुर और बिलासपुर ब्रांच में, रायपुर और बिलासपुर ब्रांच में दोनों जगह पर शिक्षक और सहायक शिक्षक के लिए भर्ती परीक्षा की तैयारी कराने वाले बैचेस आपके लिए शुरू किए गए हैं। ये बैच रायपुर के सिटी प्लाजा ब्रांच में शुरू किया जा रहा है, वहीं बिलासपुर में ये बैच हमारे बिलासपुर ब्रांच में आयोजित किया जाना है। ये दोनों बैचेस 28 मार्च 2024 से प्रारंभ होने वाली है, यानी आज ये बैच प्रारंभ हो जाएगी। दोनों का शेड्यूल आप देख लीजिए। रायपुर सिटी प्लाजा वाले ब्रांच में यदि आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो शाम साढ़े पांच बजे से साढ़े आठ बजे तक ये बैचेस चलेंगी। इसके अलावा बिलासपुर में शाम पांच बजे से शाम आठ बजे तक शिक्षक भर्ती परीक्षा की जो बैच है इसका आयोजन किया जाएगा। अब बात करें इस बैच की विशेषताओं की, खासियतों की, तो ये बैच आपको ऑफलाइन, ऑनलाइन और रिकॉर्डेड इन सभी मोड्स पर उपलब्ध हैं। यदि आप इन बैचेस को ऑफलाइन मोड पर ज्वाइन करते हैं तो आपको ऑनलाइन की सुविधा उपलब्ध होगी। किसी दिन आप क्लास ज्वाइन नहीं कर पाए, किसी दिन आप किसी कारण से क्लास नहीं आ पाए, तो आप ऑनलाइन मोड पर इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आप ऑफलाइन मोड पर ज्वाइन करते हैं तो आपको ऑनलाइन के साथ रिकॉर्डेड वीडियोस की सुविधाएं भी उपलब्ध हो जाएंगी। किसी दिन यदि आपकी क्लास मिस हो गई तो आप बिल्कुल रिकॉर्डेड वीडियो के माध्यम से इस क्लास को फिर से देख सकते हैं। इससे आपके नोट्स बनाने में कहीं पर भी रुकावट नहीं आएगी, आपकी पढ़ाई की निरंतरता बनी रहेगी। इसके अलावा यदि आप ऑनलाइन मोड पर यह बैच ज्वाइन करते हैं तो आपको रिकॉर्डेड वीडियोस उपलब्ध कराए जाएंगे।
यानी आप ऑनलाइन मोड पर यदि इसको ज्वाइन कर रहे हैं इन बैचेस को, तो आपको सारे वीडियोस जो क्लास के वीडियोस हैं वो आपको रिकॉर्डेड मोड पर उपलब्ध होंगे। यानी जो क्लास में पढ़ाया गया है वही सब आपको रिकॉर्डेड मोड पर भी उपलब्ध हो जाएगा। सारे बैचेस के पीडीएफ आपको उपलब्ध कराए जाएंगे, जितनी भी क्लासेस होंगी उन सभी क्लासेस के पीडीएफ आपको उपलब्ध कराए जाएंगे, जिससे कि आपका अच्छा खासा नोट्स तैयार हो जाएगा। इसके अलावा यदि हम बात करें तो ये बैच संपूर्ण पाठ्यक्रम को कवर करता है, पूरे पाठ्यक्रम का कवरेज कराया जाएगा। जितने पार्ट हैं, पिछली वीडियो में मैंने आपसे बात किया था शिक्षक भर्ती परीक्षा, शिक्षक पात्रता परीक्षा, इन दोनों के सिलेबस को लेकर के कहां कहां से कितने कितने प्रश्न आते हैं, मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है, इन सब पर मैं पिछली वीडियो में आपसे बात कर चुका हूं। तो सारे पाठ्यक्रम का कवरेज आपको इन बैचेस के माध्यम से कराया जाएगा। तो बहुत अच्छा अवसर है दोस्तों आप सभी के पास हमारे राज्य में एक शिक्षक के रूप में अपनी सेवाएं देने का, शिक्षक के रूप में छत्तीसगढ़ महतारी की सेवा करने का। अब मैं बात करूं कि ये बैचेस आप ज्वाइन कैसे कर सकते हैं। आप इन बैचेस को ज्वाइन करने के लिए, जैसे आपको रायपुर ब्रांच वाला बैच ज्वाइन करना है तो आप इन दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। यदि बिलासपुर ब्रांच आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इन दिए गए नंबरों में से किसी भी नंबरों पर आप संपर्क करके ये बैच ज्वाइन कर सकते हैं। इन बैचेस को ज्वाइन करना है, यदि आप इसको ऑफलाइन मोड पर ज्वाइन कर रहे हैं तो आपको पहले से ही इन्फॉर्म कर दिया जा रहा है कि सीटें लिमिटेड होंगी, लिमिटेड सीटों पर यह बैच शुरू किया जा रहा है। इसलिए यदि आप इसको ऑफलाइन मोड पर ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप जल्द से जल्द अपना रजिस्ट्रेशन सुनिश्चित करवा लीजिए। सीटें एक बार फुल हो गई, उसके बाद फिर आपको केवल ऑनलाइन मोड पर ही क्लासेस उपलब्ध हो पाएंगी। तो ऑफलाइन मोड पर यदि आप ज्वाइन करना चाहते हैं, रायपुर के या सिटी प्लाजा ब्रांच में ज्वाइन करने वाले बच्चे, तो आप बिल्कुल अभी से अपना रजिस्ट्रेशन सुनिश्चित कर लीजिए। ऑनलाइन मोड में ज्वाइन करने वाले अभ्यर्थी आप कभी भी इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। सारे वीडियोस आपको रिकॉर्डेड मोड पर उपलब्ध हो जाएंगे, जिससे कि आप अपनी पढ़ाई की निरंतरता जारी रख सकते हैं। तो आप इन बैचेस को जल्द से जल्द ज्वाइन कीजिए, क्योंकि ये बैचेस बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है आगामी शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए। इसके अलावा जिन अभ्यर्थियों का टीईटी अभी क्लियर नहीं हुआ है, शिक्षक पात्रता परीक्षा, आप भी इन बैचेस के माध्यम से लाभ उठा सकते हैं, क्योंकि लगभग कॉमन सिलेबस है। कुछ एक सेक्शन को छोड़ दिया जाए तो लगभग पूरा सिलेबस समान है। तो एक बहुत बड़े भाग की तैयारी आपको इन बैचेस से हो जाएगी, बहुत बड़ा भाग आपका टीईटी का इसमें क्लियर हो जाएगा।
तो जल्द से जल्द इस बैच को ज्वाइन कीजिए यदि आप शिक्षक पात्रता परीक्षा से या शिक्षक और सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा से जुड़ना चाहते हैं। इसके अलावा दूसरी बैच की यदि हम बात करें तो हमारे बिलासपुर ब्रांच में छात्रावास अधीक्षक भर्ती परीक्षा के लिए एक बैच प्रारंभ किया जा रहा है। ये बैच प्रारंभ हो रहा है 28 मार्च यानी आज से ही, और ये बैच संचालित होगा शाम पांच बजे से लेकर शाम आठ बजे तक। आप सभी को पता होगा कि ये भर्ती परीक्षा के अंतर्गत दो सब्जेक्ट जिनका वेटेज सबसे ज्यादा है, इसके अंतर्गत एक सब्जेक्ट है आपका कंप्यूटर जो 30 अंक का आपको पूछा जाएगा। इसके अलावा मैथ्स है जो कि 25 अंक का आपके सिलेबस में शामिल किया गया है। हमारी कोशिश यह है कि इन्हीं बड़े सब्जेक्ट्स को लेकर के ये बैच प्रारंभ किया जाए। तो कंप्यूटर और मैथ्स ये सिलेबस से ही आपके ये बैच जो है ये प्रारंभ किया जाएगा। अब यदि हम बात करें कंप्यूटर की, तो मैंने बताया था आपको कि कंप्यूटर में 30 में से 15 अंक लाना कंपलसरी है, यानी 30 में अगर 15 नहीं आ रहा है, 50% अंक आपके नहीं आ रहे हैं, तो आप ऐसे ही रेस से बाहर हो जाएंगे, आप ऐसे ही कंपटीशन से बाहर हो गए। इसीलिए आपको जरूरी है कि आप कंप्यूटर और मैथ्स दोनों की तगड़ी तैयारी करें। कंप्यूटर आपको क्वालिफाई करने में हेल्प करेगा, इसके अलावा मैथ्स आपको पता होगा कि मैथ्स व्यापम अच्छे खासे स्तर का पूछता है, तो यहां पर यदि आप मैथ्स में कोताही बरतते हैं तो कहीं ना कहीं ये आपके एग्जाम के रिजल्ट के लिए अच्छा नहीं होता। इसलिए कंप्यूटर और मैथ्स को समान तवज्जो देते हुए हम इन दोनों बैचेस के साथ ये ये बैच जो है ये शुरू कर रहे हैं। बाकी के सब्जेक्ट भी आपके तैयार कराए जाएंगे, लेकिन हमारी कोशिश यह है कि बड़ा वेटेज वाले जो सब्जेक्ट है, बड़े वेटेज वाले, इनको पहले कंप्लीट कराया जाए। तो कंप्यूटर और मैथ्स के साथ ये छात्रावास अधीक्षक की भर्ती परीक्षा का जो बैच है ये प्रारंभ किया जा रहा है। ये बैच भी बाकी के बैचेस की तरह ऑनलाइन, ऑफलाइन और रिकॉर्डेड तीनों ही मोड पर आपको उपलब्ध होंगी। यदि आप ऑफलाइन बैच ज्वाइन करते हैं तो आपको ऑनलाइन की भी सुविधा मिलेगी और रिकॉर्डेड वीडियोस के माध्यम से आप अपनी पढ़ाई को निरंतर बनाए रख सकते हैं। यदि आप ऑनलाइन बैच ज्वाइन करते हैं तो आपको रिकॉर्डेड वीडियोस की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी, जिससे कि आप अपनी पढ़ाई में कोई भी बाधा ना आने पाए, इस बात का ध्यान रख सकते हैं। तो रिकॉर्डेड वीडियोस आपको उपलब्ध कराई जाएंगी। इसके अलावा हर क्लास का आपको पीडीएफ भी उपलब्ध कराया जाएगा। पीडीएफ के माध्यम से आप अपनी बहुत शानदार नोट्स तैयार कर सकते हैं, मैथ्स, रीजनिंग और बाकी के जो भी सब्जेक्ट है उन सभी की। तो इस बैच को ज्वाइन करने के लिए आप इन दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं या udaan IAS अकादमी के ऑफिस में आकर के इंक्वायरी कर सकते हैं।
तो ये छात्रावास अधीक्षक की बैच 28 मार्च 2024 से बिलासपुर शाखा में प्रारंभ की जा रही है। विशेष ध्यान रखेंगे क्योंकि सीटें हमने लिमिटेड रखी हैं। इसके बाद आप सभी को पता है कि कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो वहां पर गणित का क्या महत्व होता है। जैसे अभी यदि हम शिक्षक भर्ती परीक्षा की बात करें तो शिक्षक भर्ती परीक्षा में 30 अंक जो है ये आपको शुद्ध मैथ्स का देखने को मिलेगा सहायक शिक्षक में। और यदि आप साइंस स्ट्रीम के हैं तो वहां पर शिक्षक भर्ती परीक्षा में भी 30 अंक आपको देखने को मिलेगा। अब यदि हम इस इसकी बात करें, इस बैच की बात करें तो 20 तारीख से ये बैच प्रारंभ हो चुका है, 20 मार्च से। रवि सर से जुड़ करके आप अपने मैथ्स को बहुत अच्छे तरीके से पुख्ता कर सकते हैं। आप सभी को पता होगा रवि सर बहुत बेसिक से गणित की समझ आपकी विकसित करते हैं, तो बिल्कुल बेसिक से तैयारी कीजिए आप गणित की, और बहुत न्यूनतम शुल्क पर आपको गणित की तैयारी यहां पर कराई जा रही है। इस बैच की खास बात यह है कि यह बैच ऑनलाइन और रिकॉर्डेड मोड पर उपलब्ध है। ऑफलाइन अभ्यर्थियों के लिए यह सुविधा उपलब्ध नहीं है। आप इसको ऑनलाइन मोड पर उपलब्ध कर सकते हैं, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। आपको जितनी भी क्लासेस हुई हैं उनकी रिकॉर्डेड वीडियोस प्लस पीडीएफ आपको उपलब्ध करा दी जाएंगी। रिकॉर्डेड वीडियोस और पीडीएफ आपको उपलब्ध करा दी जाएंगी। आपको पता होगा कि मैथ्स जो है ये बहुत महत्वपूर्ण होता है छत्तीसगढ़ में किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। जैसे आरआई आने वाला है तो आरआई में लगभग 45 नंबर मैथ्स प्लस रीजनिंग है। वैसे ही पटवारी में लगभग 45 नंबर का मैथ्स प्लस रीजनिंग है। हॉस्टल अधीक्षक को आप देख लीजिए, लगभग 25 नंबर का सिलेबस मैंने अभी जस्ट बात किया आपसे। शिक्षक भर्ती परीक्षा की मैं बात करूं, टीईटी के परीक्षा की बात करूं, तो कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम आप लीजिए, वहां पर मैथ्स का वेटेज अच्छा खासा ही होता है। और रवि सर से मैथ्स पढ़ना मतलब आप बिल्कुल जड़ से किसी चीज को पढ़ रहे हैं। तो बेसिक से आप तैयारी कीजिए गणित विषय की। संपूर्ण पाठ्यक्रम की आपको तैयारी कराई जाएगी। इसके अलावा इस बैच से जुड़ने के लिए आप इन नंबरों पर संपर्क करें और इस बैच को जल्द से जल्द ज्वाइन कीजिए, क्योंकि बहुत ज्यादा दिन नहीं हुआ है, बाद में रिकॉर्डेड वीडियोस का बोझ आप पर बढ़ता जाएगा। तो बेहतर यह है कि आप जल्द से जल्द इन, इस बैच को ज्वाइन कर लीजिए। अब एक बैच जो हम शुरू करने वाले हैं 2 अप्रैल से, 2 अप्रैल से इसी प्रकार का एक विशेष बैच ऋषि सर के नेतृत्व में शुरू हो रहा है। बहुत सारे अभ्यर्थी ये मांग कर रहे थे कि भाई सर, जैसे मैथ्स का आपने इंडिविजुअल ऑनलाइन कोर्स लाए हैं, वैसे ही ऋषि सर से हमको छत्तीसगढ़ पढ़ना है, उनका भी एक इंडिविजुअल कोर्स हमको उपलब्ध कराया जाए। तो आप सभी की मांग को ध्यान में रखते हुए ऋषि सर उपलब्ध हो रहे हैं आपके 2 अप्रैल 2024 से।
ये बैच भी online live plus recorded mode पर आपका उपलब्ध कराया जाएगा। ये बैच आपको cgpsc prelims, ACF, ranger, AP, AE, ADO, RI, इसके अलावा जितने भी एग्जाम होते हैं, जहां पर भी आपको छत्तीसगढ़ का सिलेबस मिलेगा वहां पर आपको ये बैच लाभदायक होगा। जितने ऑथेंटिक सोर्स हैं, आप पढ़ते हैं कि फलाना विभाग का प्रतिवेदन है, यहां से क्वेश्चन आया है, प्रतिवेदन से क्वेश्चन आ गया है। इसके अलावा आप पढ़ते हैं कि फलाना ग्रंथ अकादमी की फलाना पुस्तक है, वहां से ये क्वेश्चन आया हुआ है। इसके अलावा आप पढ़ते हैं कि आर्थिक सर्वेक्षण से ये क्वेश्चन आया हुआ है, बेयर एक्ट से ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो ये सारी चीजों को ऋषि सर बिल्कुल कवर कराते हुए चलेंगे। इसके अलावा जो रिपोर्ट्स वगैरह आते हैं, जैसे खनिज का आईबीएम का आता है, इंडियन माइंस ब्यूरो का, उसके आंकड़े हो गए, तो सारे ऑथेंटिक आंकड़ों को कवर करते हुए ऋषि सर आपके छत्तीसगढ़ की क्लास आपके लिए लेकर के आ रहे हैं। ये एक विशेष बैच है जो कि ऑनलाइन और रिकॉर्डेड मोड पर ही उपलब्ध है, ध्यान रखेंगे इस बात का, ऑफलाइन मोड पर ये उपलब्ध नहीं है। अब यदि मैं बात करूं कि इस बैच के अंतर्गत क्या मिलेगा, तो छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण विभागीय प्रतिवेदनों के आंकड़ों सहित आपको संपूर्ण तैयारी कराई जाएगी। मैंने आपसे पहले ही कहा कि ये सभी सरकारी आंकड़े हैं जो कि ऑथेंटिक आंकड़े होते हैं, इनको लेकर के ऋषि सर आपकी तैयारी आगे बढ़ाएंगे। प्रत्येक क्लास की रिकॉर्डेड वीडियोस आपको उपलब्ध कराई जाएंगी और पीडीएफ भी आपको उपलब्ध कराया जाएगा, जिससे नोट्स तैयार कर सकते हैं। इसके अलावा अपनी पढ़ाई को निरंतर बनाए रख सकते हैं। इस बैच की टाइमिंग की यदि मैं बात करूं तो दोपहर 12 बजे से 1:30 बजे तक ये बैच आयोजित किया जाना है। यानी दोपहर 12 बजे से 1:30 बजे तक आप इस बैच के द्वारा या इस बैच से ऑनलाइन मोड पर जुड़ सकते हैं। ये बैच ज्वाइन करने के लिए आप या तो रायपुर के हेड ऑफिस में आकर के संपर्क कर सकते हैं या, या आप चाहें तो इन दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं और अपना रजिस्ट्रेशन सुनिश्चित करवा सकते हैं। तो ये सारे बैच जो udaan ias academy के द्वारा अभी प्रारंभ किए जाने वाले हैं या किए जा चुके हैं, जो एकदम रिसेंट बैच है, इन सभी की जानकारी मैं आप तक लेकर के आया था। तो आप इनमें से किसी भी बैच से जुड़ना चाहते हैं तो इन दिए गए नंबरों पर आप बिल्कुल संपर्क कीजिए, आपको सारी जानकारियां उपलब्ध कराई जाएंगी। फीस क्या है, ड्यूरेशन क्या रहेगा, क्योंकि बहुत सारे प्रश्न जो है वो छात्र मन में तो रहना ही है, इसीलिए इन बैचेस को ज्वाइन करने के लिए जितने प्रश्न हैं आपके मन में सब यहां से पूछ लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।